पुर्व सिचाई मंत्री देवी सिंग भाटी के गोचर में कबजाधारियों को गैलोत सरकार द्वारा पट्टा जारी करने के आदेश के खिलाफ अनिश्चित कालें धरने के समर्थन में आज देश नोप उप तहसील के सामने बाटी समर्थक वो गोप रेमियों ने सांकेतिक धरना शुरू किया देश नोप तहसील के नायब तहसीलदार बिहरी लाल कुमुक्य मंत्री के नाब ग्यापन भी सौपा गया इस ग्यापन में सरकार द्वारा गोचर में कबजाधारियों को सौ वर मीटर का पट्टा जारी करने के निरनाय को निरस्त करने की मांग की गई ह साथी चेतावनी भी दी गई है कि अगर सरकार ने अपना इरनाय वापस नहीं लिया तो अनिश्चित कालीन धरना वो भूख अड़ताल में तब्दील कर दिया जाएगा धरनास्थाल पर भाटी जिन्दाबाद और गहलोच सरकार हाई हाई के नारे भी लगाए गए गोरतलब है कि 15 दिसमबर 2021 को गैलोच मंत्री मंडल ने 30 वर्ष्ट से 4 गाह में आवासी अतिक्रमन कर निवास कर लोगों को 100 वर्ग मीटर का पट्टा जारी करने का आदेश पारित किया था देशलोग से लक्षमी नारे अरे शर्मा की विश्यश रिपोर्ट रहे हैं अधि दर्णा एनिस्चित है या आद की लिए संकेते गई हैं हमारे लिडर भीकानेर के अंदर अधिस्ट काड़नीं गड़ना दे रखे हैं और इस बातों पर पुतन विचार नहीं हुआ तो वह करताल करने का भी पहले पूरू में कह तुके हैं अजय पीड़ि आप लोगं को त्छी ऑन्वी फोर में गोचर के मां जो फट्टेजारी करने के लिए उसके विरोध में दिया है देवीशिजी भ्तेजी के नेतरतों में किये सब्सक्राइब ईसके सरक्रेब क्टरा नियम था कि ओरन कोचर में कोई भी अभी कभजा या पटा है उसको अठाया जाए ज़्क यदो सरकार में नियम लिकाल दिया कि सोग़र पट्टा बना जिया है यह सल रहं में उसके खिलापत है हम सब मिलकर इसकी खिलामत कर दें इसक्सित पाटी तुम शंगास करो हम कुमारे साथ एं